अगर पवन जी मैंने गलत गाया तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। तो थोड़ा सा मैं गाती हूँ। रगड़ के अगड़ छोड़ देंगे जीजा तो होली का मजा कैसे लेंगे जीजा। जीजा नहीं बनाया है, वो कंपनी वालों ने मुझे उनको जीजा बना दिया और मुझे साली बना दिया है।
अच्छा। अच्छा, परमानेंटली वाला?
नहीं, डांस से नहीं डरी हुई थी।
हाँ।
एक्चुअली क्या है ना, पवन जी की बड़ी दबंग पर्सनालिटी है, सबको पता है।
हम्म हम्म।
इवन मैं ही नहीं, जो कोरियोग्राफर था और सारे ही लोग, मतलब हम लोग।
नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मजेदार बातें हमेशा करता हूं और एक गाना अभी दो दिन पहले ही रिलीज किया गया है। जी हाँ, Holi Ke Maja. और होली के मजा ले रही है, पता है कौन है? बगल में इधर ब्यूटी दिखा दो यार कैमरामैन भाई साहब, ये Shweta Mahara. और इधर कर दो यार, थोड़ा कैमरा इधर कर दो, मैडम के ऊपर बाद में करना, पहले इधर कर दो। जी हाँ, ये पावर स्टार Pawan Singh को ना जीजा बना चुके हैं। आखिरकार Pawan Singh के साथ आए और जीजा बना लिए, तो बहन कौन है? कई सारे सवाल हैं, जानेंगे, लेकिन सबसे पहले चैनल पर स्वागत करते हैं। स्वागत है श्वेता मैम फिर से।
Thank you so much. और सभी दर्शकों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। पिछले इंटरव्यू को भी आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और I hope इसको भी आप बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे।
कैसे हैं?
बहुत ही बढ़िया। कैसी लग रही हूँ?
वो तो आप झकास लग रहे हो हमेशा की तरह। मैं यही करूँगा, मैं, मैं ऑन कैमरा फ्लैट करता हूँ, बाहर नहीं करता हूँ।
<laughs> Thank you, thank you.
अच्छा एक बात बताइए, सबसे पहले Holi Ke Maja power star Pawan Singh के साथ हम इंतजार कर रहे थे कि आप आओगे आओगे आओगे, आप गाना भी लेके आए होली का, ऊपर से जीजा बना के लेके आए हो।
uh, ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं था, बट uh, हमारे भोजपुरी में ना जीजा साली और भाभी देवर में, इवन भोजपुरी क्यों, सभी जगह पे ही आ, इनका एक रिलेशन, एक अलग ही रिलेशन होता है।
हम्म हम्म हम्म
हंसी मजाक सिर्फ ये दो रिलेशन में होता है, बाकियों में नहीं होता है।
हम्म
बाकियों में तो पड़ जाती है सबको पिटाई।
हम्म
<laughs> तो ठीक है, ये गाना आया तो मुझे बड़ा अच्छा लगा और पवन जी का था ऑब्वियसली, तो वो तो करना ही था।
हम्म, एक बात बताइए, सवाल खुद बाद में बात करेंगे, लेकिन जो होली का मजा है, शूट का ही टेक दिए होंगे, रीटेक पे रीटेक हुआ होगा, या फिर जैसे भी शूट करने में काफ़ी टाइम होता है, क्योंकि पवन जी का गाना एक दिन में एक दिन में एक ही गाना होता है। लिरिक्स कुछ याद हैं? कुछ आपको कुछ लगा कि यार कोई ये पंच लाइन मेरे को बड़ा अच्छा लगा?
ऑब्वियसली मैं पवन जी को तो बीट नहीं कर सकती हूँ। <laughs> तो अगर पवन जी मैंने गलत गाया तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। तो थोड़ा सा मैं गाती हूँ।
हम्म
रगड़ के अगड़ छोड़ देंगे जीजा, तो होली का मजा कैसे लेंगे जीजा।
बाप रे बाप। तो एक बात बताइए, आपने जो ऐसा भी गाया जीजा जी, तो बहन कौन हो गई जी?
<laughs> बहन, बहन किसी को भी मान लीजिए, दीदी भी किसी को मान लीजिए।
दीदी कौन है?
अब वो तो मैं बता नहीं सकती, लड़ाई कराओगे आप मेरी। <laughs>
ना, ना, लड़ाई क्यों कराऊंगा मैं, मैं क्यों लड़ाई? मैं तो पूछ रहा था पवन जी को आप जीजा बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है कोई आपकी दीदी होंगी या बहन होगी, कोई तो इंडस्ट्री में होंगी ना।
नहीं, मैंने जीजा नहीं बनाया है, वो कंपनी वालों ने मुझे उनको जीजा बना दिया और मुझे साली बना दिया है।
अच्छा अच्छा, परमानेंटली वाला?
नहीं नहीं, परमानेंटली नहीं है, आगे और भी काम करना है अब।
रील वाला।
हाँ। <laughs> बहुत सारे काम करने हैं अभी, मूवीज़ करनी है, गाने करने हैं, तो हर बार जीजा साली तो do it obviously नहीं पसंद करेगी, तो करते रहेंगे काम।
नहीं, हाँ। Pawan Singh के साथ पहला एक्सपीरियंस कैमरे के सामने कैसा रहा?
मैं सच बताऊं तो मैं बहुत डरी हुई थी, ठीक है।
क्यों? ये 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 मुझे समझ में नहीं आया। एक Shweta Mahara कह रही है कि यार मैं कैमरे के सामने डरी थी, एक, एक हेजिटेशन होता है, डरना एक अलग चीज होता है ना।
नहीं नहीं, डांस से नहीं डरी हुई थी।
हाँ।
एक्चुअली क्या है ना, पवन जी की बड़ी दबंग पर्सनालिटी है, सबको पता है।
हम्म, हम्म,
इवन मैं ही नहीं, जो कोरियोग्राफर था और सारे ही लोग, मतलब हम लोग, uh, मेरा फर्स्ट टाइम था उनके साथ काम करना और जो भी कोरियोग्राफर भी था उसका भी फर्स्ट टाइम था। तो हम लोग जब बात कर रहे थे कि uh, नहीं पवन जी का गाना करना है, तो डर मतलब वैसा वाला डर नहीं था, बट एक रिस्पेक्ट वाला डर था कि ठीक है फर्स्ट गाना कर रहे हैं तो बहुत अच्छा होना चाहिए, बस ये फोकस हमारा मेन था बस।
हम्म, हम्म। तो Pawan Singh के साथ जिस तरीके से गाने पे बीट पे वो कहते हैं ना कि पवन सिंह मूडी इंसान है, मूड बनने में टाइम लगता है, तो क्या वाकई में सेट पर उसी तरीके से मूड बनने में टाइम लगता है Shweta Mahara के साथ डांस परफॉर्मेंस में?
नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। जो मैंने उनके बारे में सुना था कि थोड़े से डेंजरस है, ऐसा कुछ भी नहीं थे। मेरे साथ तो बहुत ही कंफर्टेबली काम किया उन्होंने और अ, मैंने भी बहुत ट्राई किया। सो, काफ़ी अच्छा रहा मेरा सा, मेरे साथ एक्सपीरियंस उनका।
तो अभी तक जिन लोगों ने इस गाने को सुना नहीं, होली का मजा, उसके लिए भी आप क्या कहना चाहेंगे अभी तक?
नहीं सुना है तो सुनिए जाके, और होली में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बजने वाला है गाना और ऑलरेडी इसमें चार पाँच मिलियन हो चुके हैं व्यूज़ और आगे भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं।